Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आ गई हूँ फिर से एक न्यू pick a card reading के साथ। तो कैसे हैं गाइस आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। आज मैं आप सबके लिए एक pick a card reading करने वाली हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि मैं इस टॉपिक पर रीडिंग करूँ। टॉपिक है, क्या जिस पार्टनर के बारे में आप सोच रहे हैं, जिनसे आप प्यार करते हैं, क्या उनसे आपकी शादी होगी? ठीक है, ये टॉपिक है। तो गाइज मैंने यहाँ पर दो ग्रुप बनाए हुए हैं। ग्रुप नंबर वन के लिए मैंने यहाँ पर हारमोनी सॉरी स्पिरिचुअल union का कार्ड रखा हुआ है, नंबर टू। देख लें आप कार्ड को अच्छे से, ठीक है। Spiritual union number two for pile number one. तो अगर आप इस कार्ड से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल नंबर वन को सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड सेकेंड ग्रुप के लिए मैंने यहाँ पर हारमोनी कार्ड रखा हुआ है जिस पर लिखा है नंबर सिक्स। तो अगर आप इस वाले कार्ड से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल नंबर टू को सिलेक्ट कर सकते हैं। देख लें अच्छे से कार्ड। तो गाइस जो भी कार्ड आपको अट्रैक्ट कर रहा है, आपको बुला रहा है, आप उसी कार्ड को सिलेक्ट कीजिए, उसी पाइल को सिलेक्ट कीजिए। दिन में आपको आपकी रीडिंग पर मिलूंगी। रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है, तो हो सकता है आप सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे। So please keep an open mind. अगर रीडिंग रेजोनेट नहीं करती है तो आप मत देखिएगा, बंद कर दीजिएगा वीडियो को। लेकिन अगर रीडिंग रेजोनेट करती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। अगर रीडिंग रेजोनेट नहीं करती तो आप नेक्स्ट वीडियो के आने का वेट कर सकते हैं या फिर आप किसी और चैनल पर जाकर भी वीडियो देख सकते हैं। ओके गाइज, और ये रीडिंग timeless भी है, आप जब भी देखेंगे आपको यहाँ से हेल्प मिलेगी। I hope कि आपने अब तक एक पल सेलेक्ट कर लिया होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। हेलो एवरीबॉडी, जिन्होंने भी चूज़ किया है स्पिरिचुअल union, चलिए देख लेते हैं जिसके बारे में आप सोच रहे हैं क्या उनसे आपकी शादी होगी, जिन जिनसे आप प्यार करते हैं उनसे आपका union होगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Tarot से ही देख लेते हैं क्या आता है आपके लिए Tarot से। क्या आपकी शादी उसी पार्टनर से होगी जिससे आप प्यार करते हैं? क्या आपका union होगा? Let's find. कुछ कार्ड्स आ गए गाइस हमारे पास, देख लेते हैं इनको। The wheel of fortune, okay, the tower and eight of swords.
Okay, Page of Swords and the World. Okay, the Wheel of Fortune and the World. Hmm. Uh, King of Pentacles and Star. Knight of Swords. Okay. Bottom of the deck we have Ace of Cups. Hmm. तो गाइज़ यहाँ पर कुछ फिक्स साइन आए हैं जो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर Taurus, Leo, Aquarius, Sagittarius and Scorpio, ये साइन यहाँ पर फिक्स आए हैं, ठीक है। और यहाँ पर कैप्रिकॉन एंड टॉरस बहुत स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। एंड लियो एंड स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। वाटर साइन में से स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। ओके गाइज, तो आप दोनों का um, शादी होगी या नहीं होगी? सबसे पहली बात तो गाइज आप दोनों के बीच में तो सेपरेशन में ही हो आप दोनों, ठीक है। हो सकता है टोटली ब्रेकअप हो चुका है, हो सकता है आप बहुत ज़्यादा स्टक हैं इस पर्सन पर आज भी, और हो सकता है कि ये पार्टनर आपको इस टाइम सोशल मीडिया पर भी स्टॉक करते हैं। गाइज यहाँ पर सबसे पहली बात जो मैंने नोटिस की है वो है the world and the wheel of fortune. The world and the wheel of fortune, ठीक है। Wheel of fortune and the universe, ये ये, ये जो वर्ल्ड का कार्ड होता है, यूनिवर्स कार्ड होता है। तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आप दोनों के मिलने के पीछे ना भगवान का कोई मकसद है, कुछ ना कुछ आप दोनों के बीच में कुछ ना मतलब गॉड की मर्जी से मिले हैं, ऐसे ही नहीं मिले हैं, कुछ ना कुछ प्लानिंग यूनिवर्स से ही कर कर आए हो अपने लिए, ठीक है। हो सकता है गाइज आपने स्पिरिचुअल union, हो सकता है आप हायर लेवल ऑफ सोलमेट है और कुछ ना कुछ सोल पर्पस है आप दोनों का, ये भी हो सकता है। लेकिन अभी चैलेंजेस बहुत हैं, ठीक है। तो आपको ना ये चैलेंज आपके आपकी लाइफ में पेन आएगा। देखिए आपकी लाइफ में ना बार बार टावर मोमेंट्स आएँगे, मैं आपको पहले ही बता रही हूँ। आपकी लाइफ में हो सकता है कि आपके जो ये ये जो पार्टनर है ये किसी और के साथ डील कर सकते हैं, कोई थर्ड पार्टी, ठीक है। ये पर्सन आपको पेन देने ही आए हैं आपकी लाइफ में, लेकिन आपका सोल कनेक्शन भी है इनके साथ, ठीक है। ये आपको पेन देंगे, आप में चेंज आएगा, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी। डेफिनेटली आप दोनों को अपना सोल पर्पस फाइंड करना है, ठीक है। तभी डेस्टिनी यहाँ पर बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है।
और आप दोनों एक दूसरे की डेस्टिनी में भी हो, लेकिन यहाँ पर चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। और आपको डिवाइन टाइमिंग का वेट करना पड़ेगा इस पार्टनर के आने का, क्योंकि डेफिनेटली देखिए यहाँ पर अभी आप दोनों के ही हाथ बंधे बंधे हुए हैं, ये अपना कर्म कर रहे हैं, आप अब, अप, अपना कर्मा कर रहे हैं, और जब तक आप दोनों सेम पेज पर नहीं आएंगे तब तक आपका union नहीं होगा, ठीक है। तो बहुत कम लोग ये बात शायद से आ, समझ पाएंगे कि डेफिनेटली वो अपना कर्म कर रहे हैं और आप अपना कर्म कर रहे हैं, और जब आप दोनों क्लीन हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे आपकी एनर्जी, तभी जाकर आपका union होगा। अभी एनर्जी क्लीन कैसे होती है, आपको खुद पर काम करना पड़ेगा, ठीक है। खुद के मन से हेट, गिल्ट, शेम ये सब निकालना पड़ेगा और आपको अपने आप में इंजॉय, मतलब अपने सेल्फ को इंजॉय करना सीखना होगा, खुद से खुश रहना सीखना होगा, ठीक है। इस तरह से आप अपना inner work कर सकते हैं। लेकिन डेफिनेटली आप दोनों एक दूसरे की विश है, और चाहे ये पार्टनर एक्सेप्ट करें या ना करें, लेकिन इनकी सोल को पता है कि आप इनके कौन हैं, ठीक है। आप इनके अदर हाफ हैं, आप इनके डिवाइन काउंटर पार्ट हैं। ये पार्टनर की इस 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 पार्टनर की सोल को पता है। तो हो सकता है कि अभी इस पार्टनर की अवेकनिंग नहीं हुई है, ठीक है। हो सकता है अभी ये पार्टनर बहुत ज़्यादा अपने वर्क में बिजी हैं, दूसरी चीज़ों में बिजी हैं, लेकिन वो इस चीज़ के बारे में अभी देख नहीं पा रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं देख पा रहे हैं, क्योंकि इनकी आंखों पर पट्टी है, ठीक है। इनको नहीं पता अभी आपके साथ क्या कनेक्शन है और किस कनेक्शन में है, तो इनको अभी रियलाइज़ होना बाकी है, ठीक है। अभी आप सफ़र कर रहे हैं, आने वाले टाइम में ये पार्टनर भी सफ़र करेंगे, ठीक है, और तब जाकर आपका union होगा, इस इस पार्टनर के साथ आपकी मैरिज होगी। फिलहाल मैंने यहाँ पर कोई मैरिज कार्ड नहीं देखा, लेकिन यस आप दोनों की ना सोल इन्वॉल्व है एक दूसरे के साथ। तो अगर पेन आ रहा है, दुख तकलीफें आ रही हैं, तो ये आपकी जर्नी का हिस्सा है, ये पेन आपकी जर्नी का हिस्सा है जो कि आपको आम, साथ में करके आ, मतलब साथ में इस आपके पार्टनर आपको पेन देंगे, कभी आप उनको पेन दोगे, और डेफिनेटली इसी तरीके से आपकी सोल ग्रो होगी। तो फिलहाल तो ये पार्टनर आपको काफ़ी ज़्यादा स्टॉक भी कर रहे हैं, ठीक है। और बॉटम द डेक से हमारे पास देखिए एस ऑफ कप्स की एनर्जी आई है, और देखिए हमारे साथ हमारे पास ये भी कार्ड आ गया फोर ऑफ वैंड्स। तो गाइज यस यस अब ये मैरिज कार्ड आया तो हो सकता है कि एक नई शुरुआत में एक नई तरीके से आपके रिश्ते की शुरुआत हो और आपकी शादी हो जाए, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा पॉसिबल मतलब यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ है कि आपकी शादी इस पार्टनर से हो सकती है, लेकिन ये इतना इजी नहीं होगा। आपको सबसे पहले बहुत कुछ सीखना है, इस एनर्जी से आप दोनों को ही बाहर आना है, आपको भी और आपके पार्टनर को भी, तभी जाके ये union होगा। टावर मोमेंट्स आएंगे आपके लाइफ में, टावर आप बहुत ज़्यादा हार्डशिप, अप्स एंड डाउन देखेंगे इस पार्टनर के साथ इस जर्नी में, ठीक है। लेकिन यही अप्स एंड डाउन आपको आपकी सोल को ग्रो करने में मदद करेंगे, ठीक है। चलिए थोड़े से कार्ड्स और निकालते हैं यहाँ से, साइकिक Tarot से देख लेते हैं क्या आएगा आपके लिए।
कुछ कार्ड्स आ गए हैं गाइस, देख लेते हैं इनको। Light, sacrifice and material harvest and foundation and achievements. थोड़ा सा डिले है लेकिन यस, अगर आप अपना inner work अच्छे से करते हैं, अपनी हीलिंग करते हैं, तो डेफिनेटली ये, ये देखिए फोर ऑफ वैंड्स ना यहाँ, यहाँ से भी ये, ये दोनों ना सेम कार्ड्स होते हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली टू मैरिज कार्ड्स आ गए हैं यहाँ पर, तो यस बहुत पॉसिबल है यहाँ पर कि आप दोनों की मैरिज हो जाए फ्यूचर में, क्योंकि इस पार्टनर की भी इच्छा है कि आपके साथ घर बनाए, घर बसाएं, ठीक है। एक इच्छा क्यों नहीं होगी गाइस, जब आप दोनों सोल, सोलमेट्स हैं यहाँ पर, ठीक है। तो जो सोल होती है ना वो एक दूसरे के पास आना चाहती है, लेकिन कुछ ना कुछ अभी ये है कि ये इस पर्सन को रियलाइज नहीं है, इसकी अवेकनिंग नहीं हुई है, लेकिन बहुत जल्दी इनकी लाइफ में भी ये टावर मोमेंट्स आएंगे और इनको रियलाइज होगा आपके साथ कनेक्ट, कनेक्शन के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा सेक्रीफाइस करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा डिले है, ठीक है। हैंगमैन कार्ड होता है ये, तो अभी आपके हाथ में कुछ नहीं है और आपके पार्टनर के हाथ में कुछ नहीं है, आपको गॉड पे सरेंडर करना होगा, ठीक है। देखिए इस पर्सन के हाथ कहाँ है, ऊपर की तरफ, ठीक है, सरेंडर करके खड़े हुए हैं ये पर्सन, ठीक है। लेकिन बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल चांसेस हैं, देखिए यहाँ से भी ना ये स्टार कार्ड ही आया था और यहाँ से भी लाइट कार्ड है हमारे पास, तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा ना सेम कार्ड्स आ रहे हैं। तो यहाँ पर कहना मुश्किल, मतलब बहुत, मतलब मैं यहाँ पर कह पाऊंगी कि यस आपकी जो भी विशेज़ हैं वो पूरी हो जाएंगी, ठीक है। आपको इस पार्टनर के साथ घर बनाना है, घर बसाना है, union में आना है, तो आप आएंगे, मटेरियल हार्वेस्ट, ठीक है। लेकिन आपको सबसे पहले ये पोजीशन हासिल करनी होगी, शांत रहना सीखना होगा, अपने आप से प्यार करना सीखना होगा, और गॉड ने आपको जो भी दिया है उसके लिए थैंकफुल आपको होना होगा, और इस जो भी आपके पास है उसी में आपको खुश रहना सीखना होगा, ठीक है। ऐसी वाइब मैं यहाँ पर गेट कर रही हूँ। चलिए अभी एनर्जी, एनर्जी और एकल से देख लेते हैं, यहाँ से क्या आता है आपके लिए। Seventh chakra, archangel Uriel. Hmm, definitely archangel Uriel आपके साथ हैं, आपको हील होने की भी ज़रूरत है गाइस। एंजल ऑफ स्ट्रेंथ, तो जितने भी टावर मोमेंट्स आपकी लाइफ में आ रहे हैं आपको स्ट्रेंथ बना के रखनी पड़ेगी अपनी लाइफ में, ठीक है। डेफिनेटली आपको स्ट्रेंथ बना के रखनी पड़ेगी। एंजाइटी, इस एंजाइटी से भी बाहर आना पड़ेगा आपको, ठीक है, तभी जाके ये union पॉसिबल है।
अदरवाइज आप स्टक रहोगे। अटैचमेंट, आप दोनों को ही देखो एक दूसरे से अटैचमेंट है। कंडीशन चाहे जो भी है इस कनेक्शन की, जो भी कंडीशन है, लेकिन अटैचमेंट आज भी है इस पार्टनर को आपसे, भूले नहीं है आपको। अभी आपके इनर वर्क पर है कि आप इसको कित, कितना अट्रैक्ट कर सकते हैं। एनवे हो सकता है आपको जेल, जेलसी होती है, अगर अगर आपके पार्टनर किसी और के साथ कनेक्शन में है, जेलसी हो रही है, एनजाइटी हो रही है आपको, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि ये वो उनके कर्म है जो कि उनको करने ही हैं, ठीक है। वहीं से वो लेसन सीख कर आपके पास आएंगे और आपके साथ यूनाइट होंगे। Okay, we have patience. Definitely आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है, आपको गॉड पे सरेंडर करने की ज़रूरत है। देखिए बॉटम ऑफ द डेक से भी goddess of the moon card आया है। डेफिनेटली आपको गॉड पर सरेंडर करने की ज़रूरत है, वही आपकी लाइफ में लाइट लेकर आएंगे। गाइस बिल्कुल आप थोड़ा पेशेंस रखिए, आपके पार्टनर को भी आपके साथ अटैचमेंट है, अगर वो किसी और के साथ डील कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको ये चीज़ सम, समझनी होगी। वहाँ से वो डील कर कर आएंगे, कुछ ना कुछ सीख कर आएंगे और तब जाकर आपके साथ वो यूनाइट हो पाएंगे, ठीक है। तो आपको अगर एनजाइटी हो रही है, अगर आपको जेल जेल जेलसी फील हो रहा है, तो आपको उस एनर्जी को भी क्लीन करना पड़ेगा, ठीक है। अपने आप को एकदम हील करना पड़ेगा, तब जाकर आप दोनों सेम पेज पर होंगे और आपका union हो पाएगा, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर पेशेंस की ज़रूरत है और डेफिनेटली आपको अपना इनर वर्क करने की ज़रूरत है, अपने आप को हील करने की ज़रूरत है, तभी ये चीज़ पॉसिबल है, तभी आप अपने पार्टनर के साथ यूनाइट हो पाएंगे, आपकी शादी हो पाएगी इनके साथ, ठीक है। और सिर्फ आ, शादी सिर्फ अर्थ पर ही नहीं, आपकी सोल कनेक्ट होगी एक दूसरे के साथ, ठीक है। आपका स्पिरिचुअल भी union हो जाएगा इस पार्टनर के साथ। तो अगर आप इन सब चीज़ों में बिलीव करते हैं, डेफिनेटली आप बिलीव करते हैं तभी तो आप यहाँ पर हैं। लेकिन यस, guidance यही है कि आप दोनों को गॉड ने मिलाया है, किस्मत ने आपको मिलाया है, आप ऐसे ही नहीं मिले हैं, आप दोनों की मिलने का कुछ ना कुछ पर्पस है यहाँ पर। उसी पर्पस को फाइंड कर कर अपने अपने काम करना है आपको, और जिस टाइम पर आप सेम पेज पर होगे, आप अपना इनर वर्क कर लोगे, हील हो जाओगे, डेफिनेटली आपका union होगा, ठीक है। अब ये आप पर है, आप कितनी जल, जल्दी अपने आप को हील करते हो, बैलेंस में आते हो, तो आप अपने पार्टनर को भी अट्रैक्ट करोगे और वो आपके साथ यूनाइट होंगे, ठीक है गाइज। तो यह है आपकी reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये reading आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं, आपको reading अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही guys, bye, take care. Hello everybody, जिन्होंने भी चूज़ किया है हार्मनी, चलिए देख लेते हैं आप जिनके बारे में सोच रहे हैं उनके साथ आपकी शादी होगी या नहीं होगी, ठीक है गाइस। बिल्कुल पॉजिटिव रहें, reading में जो भी आता है आप स्टक मत होना। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो आप उसको एक्सेप्ट करो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, ठीक है। I hope कि आपकी reading पॉजिटिव आए।
ओके स्टार्ट करते हैं। चलिए ये वाला कार्ड आ गया है, two of swords, Gemini, Libra, Aquarius, six of cups and ace of wands. कुछ कार्ड्स आ गए गाइस, ले लेते हैं इन्हें। Hermit and queen of cups and eight of pentacles. Bottom of the deck we have King of Cups. Hmm, we have couple. Okay. Okay guys, तो यहाँ पर जो साइन आए हैं वो है Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius and Cancer, Scorpion, Pisces. ठीक है, विर्गो है यहाँ पर स्पेशल। हम्म, तो गाइज, um, सबसे पहली बात है अभी जो करंट सिचुएशन है uh, आप दोनों के बीच में मे भी थोड़ा कांटेक्ट हो सकता है, लेकिन आपके पार्टनर आपको हर्ट बहुत कर रहे हैं इस टाइम, बहुत ज़्यादा हर्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको काफ़ी डिप्रेशन भी फील हो रहा है, आप रो भी रहे हैं, ठीक है, ऐसा भी मैं यहाँ देख रही हूँ। लेकिन यहाँ पर आप दोनों के बीच में मैं पास्ट लाइफ कनेक्शन भी देख रही हूँ, सिक्स ऑफ कप्स, ठीक है, ये पास्ट लाइफ रिप्रेजेंट करता है। अभी आपके पार्टनर काफ़ी कंफ्यूजन में हैं, ठीक है, टू ऑफ सोर्ड्स, इनको अभी क्लैरिटी नहीं है कि इनको क्या करना है, आपको चूज़ करना है या फिर नहीं। काफ़ी कंफ्यूजन में है ये पार्टनर अभी इस टाइम। और ये भी हो सकता है कि इसकी जो कंफ्यूजन है अपने वर्क की वजह से है, पहले इस पार्टनर को सेटल होना है अपनी लाइफ में, ठीक है, ये भी हो सकता है कि पहले ये सेटल होंगे तब जाके ये आपको कमिट करेंगे। अभी तो ये पार्टनर भी सिंगल ही हैं, ठीक है, और काफ़ी डिसअपॉइंट भी है अपनी लाइफ में, हो सकता है काफ़ी अप, अप, अप्स एंड डाउन आ रहे हैं इनकी लाइफ में, ठीक है, लेकिन आप दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच भी है। ये पार्टनर आपको अपना परफेक्ट मैच भी मानते हैं, आपको अपना अदर हाफ भी मानते हैं, लेकिन अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं इस बात को, ठीक है। आप दोनों के बीच में काफ़ी अट्रैक्शन भी है, काफ़ी रोमांटिक फीलिंग्स भी है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक ये पॉजिटिव कार्ड आया है बहुत, जो मुझे बताता है कि आप दोनों के बीच में एक नई शुरुआत होगी, ठीक है, आप दोनों के बीच में एक नई शुरुआत होगी, डेफिनेटली होगी, लेकिन अभी फ़िलहाल ये पार्टनर कंफ्यूजन में है और अपने वर्क पर काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड हैं, ठीक है। ये पार्टनर चाहते भी हैं कि आपको कांटेक्ट करें, आपके साथ बात करें, आपके साथ डेट फिर से स्टार्ट कर दें, लेकिन नहीं कर पाएंगे ये पार्टनर।
क्योंकि अभी ये पार्टनर कंफ्यूजन में है, ठीक है? और जब कोई पार्टनर कंफ्यूजन में है, इनकी आंखों पे ऑलरेडी पट्टी है, इनको नहीं पता अभी क्या सही है क्या गलत है, तो इसीलिए ये पार्टनर कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे, ठीक है? लेकिन यस, एस ऑफ वैंड्स इनके मन में है कि आपके साथ शुरुआत करें, आपको डेट करें। चलिए अभी साइकिक Tarot से देखते हैं आपके लिए क्या आता है। Love begins, wow, ace of cups. Definitely एक नई शुरुआत तो होगी गाइस आप दोनों के बीच में, एक new beginning. Wow, six of memories of love. ये दोनों कार्ड सेम होते हैं, सेम होते हैं बिल्कुल। तो आप वाटर साइन हो सकते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग चांस है, वाटर साइन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। डेफिनेटली आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन रहा है गाइस, और आप इस जन्म में भी मिले हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है। आप दोनों एक होंगे फ्यूचर में। आ, ये चलिए ये वाला कार्ड आ गया, ले लेते हैं। Again water sign, fulfilment of wishes. तो डेफिनेटली आपकी जो भी विश है वो पूरी हो जाएगी, ठीक है? आपकी जो भी विश है वो पूरी हो जाएगी। Let's find more. Okay, चलिए ये ये वाले दो कार्ड ले ले, इनको भी ले लेते हैं। चलिए, okay, suffering in silence and partnership, wisdom and accelerated motion. Hmm definitely ये पार्टनर चाहते हैं कि आपको मैसेज करें, आपसे बात करें, आपके साथ पार्टनरशिप करें। मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच में ना डिफरेंसेस हो सकते हैं, कास्ट वगैरह का कुछ इशू हो सकता है, या फिर लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन में भी आप हो सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आप दोनों ही ना इस टाइम सफ़र कर रहे हैं साइलेंस में। आपके पार्टनर भी कुछ ना कुछ ब्लॉकेजेस हैं जो आपके बीच में हैं, अदरवाइज आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं। इतना सारा यहाँ पर वाटर साइन है, तो वाटर हमें दिखाता है इमोशंस को, लव को। डेफिनेटली आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं, लेकिन और डेफिनेटली देखिए यहाँ पर शादी का भी कार्ड आया है, विजडम, ये हायरोफेंट कार्ड होता है, इट मीन्स मैरिज कार्ड। तो डेफिनेटली आपकी फ्यूचर में मैरिज होगी, कुछ ना कुछ पेपर वर्क होगा, लीगल मैरिज होगी आपकी, और आपके पार्टनर की भी विश है आपके साथ यूनाइट होना और आपकी भी विश है, तो डेफिनेटली ये विश पूरी होगी। लेकिन अभी थोड़ा सा यहाँ पर सफ़र कर रहे हो आप दोनों, लेकिन ये जो मैं देख रही हूँ ना, ये सेपरेशन का फेस, ये सफरिंग, ये सब खत्म हो जाएगी टाइम के साथ, डेफिनेटली ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि आप दोनों देखिए अभी ये पार्टनर जितना भी आपके साथ बिताया हुआ पुराना वक्त है उसको भी याद करते हैं और अपनी विश आपको ही मानते हैं, ठीक है। आपके साथ फिर से एक न्यू शुरुआत करना चाहता है, चाहते हैं ये पार्टनर, ठीक है। बिल्कुल इनकी मन, इनो, इनों का मन है, ठीक है।
तो कुछ ना कुछ यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि कास्ट के इशू की वजह से या फिर लॉन्ग डिस्टेंस की वजह से ये पार्टनर आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है? ऐसा भी कुछ हो सकता है, लेकिन डेफिनेटली यहाँ पर चेंज आएगा, इस कनेक्शन में चेंज आएगा, एक नई शुरुआत होगी। चलिए अभी एनर्जी ओरेकल से कुछ कार्ड्स निकालते हैं, यहाँ से देखते हैं क्या आता है आपके लिए। ओके फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स तो हो सकता है अभी कुछ फाइनेंस में भी कुछ इशू है इस पार्टनर के, ठीक है, इस वजह से भी ये कमिट नहीं कर पा रहे हैं। हो सकता है कि इस पार्टनर की जॉब में कुछ प्रॉब्लम्स आ गई हैं, जॉब छूट गई है या फिर कुछ ना कुछ स्ट्रगल फेस कर रहे हैं ये अपनी लाइफ में। इस वजह से भी इस पार्टनर को क्लैरिटी नहीं है कि आपके पास आया जाए अभी या नहीं आया जाए, ठीक है। Strategy and door to romance, definitely romance आएगा आपकी लाइफ में। कुछ ना कुछ यूनिवर्स भी आपके लिए प्लान कर रहे हैं आप दोनों को एक करने के लिए, ठीक है। फिफ्थ चाक्रा आर्कएंजल गैब्रियल, तो आर्कएंजल गैब्रियल हैं आपके साथ जो कि आपको सपोर्ट कर रहे हैं, इस पार्टनर को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। आपके साथ आपके एंजल्स हैं, आपको एंजल नंबर भी शो होते होंगे। First chakra archangel Michael, wow, archangel Gabriel and archangel Michael हैं आपके साथ, ठीक है। इसीलिए शायद आप गिव अप नहीं कर पा रहे हो क्योंकि ये आपको सपोर्ट कर रहे हैं। हम्म let's find more. Deceit, definitely past में कुछ ना कुछ धोखा हुआ है आपके साथ, इस पार्टनर की तरफ से आपको, आ, इस, इस पार्टनर ने आपको धोखा दिया है, चीटिंग करी है आपसे, लेकिन अब इस पार्टनर को रियलाइज होगा, द वर्ल्ड, इस पार्टनर को रियलाइज होगा, ये पार्टनर आएँगे आपके पास, ठीक है। तो मे बी आपको मैसेज भी कर दें ये पार्टनर। एप्रिसिएशन, ये पार्टनर आपको अप्रिशिएट भी करते हैं, डोर टू स्पिरिट, ठीक है। आप थोड़ा सा ना गॉड से मैनिफेस्ट कीजिए, प्रेयर कीजिए अपने कनेक्शन के लिए। तो मुझे लग रहा है कि ये पार्टनर ऑलरेडी आपको काफ़ी एडमायर करते हैं। अगर इसने आपको धोखा भी दिया है, इस बात का भी इसको अफसोस होता है, ठीक है। आपको काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं, इसको पता है कि आप जैसा पार्टनर इसको नहीं मिलेगा, पूरी दुनिया में घूम फिर कर कहीं पर भी आ जाए, आप जैसा पार्टनर नहीं मिलेगा। तो गाइज़ यहाँ पर डेफिनेटली फ्यूचर में आप दोनों की मैरिज हो सकती है, लेकिन मैं आपको फिर भी एक बात बोलूँगी कि इस पार्टनर पर ज़्यादा स्टक मत होना। आप, आप इस पार्टनर को मैनिफेस्ट करिए, ठीक है, मैनिफेस्ट करिए, लेकिन चेज़ मत करना, ठीक है, क्योंकि चेज़ कर, करना ठीक नहीं होता, ये एक ब्लॉकेजेस ही क्रिएट करता है। अगर आप अपनी हायर सेल्फ में नहीं है अभी तो डेफिनेटली आपको इसको चेज़ नहीं करना है, आपको सरेंडर करना है गॉड पर और मैनिफेस्ट करना है, ठीक है। और डेफिनेटली ये पार्टनर आपकी लाइफ में आएँगे, तब आएँगे जब आप खुश होंगे, सिंगल भी आप खुश रहना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो गाइस ये है आपकी रीडिंग। आई होप कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए वीडियो को। मैं आपसे मिलूंगी अगली रीडिंग में। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।